Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह आज भी मैंने आप लोगों के लिए दो बेस्ट स्टॉक लेके आया हूं। प्रॉपर टारगेट और प्रॉपर स्टॉप लॉस भी आप लोगों को अपडेट करना पड़ूंगा। और दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आज की काफ़ी दिक्कत के बाद भी मार्केट काफ़ी अच्छी तेज़ी के साथ पंद्रह हज़ार का लेवल भी ब्रेक करके, लेकिन उसको होल्ड नहीं कर पाया, सबसे बड़ी बात ये थी। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मार्केट में हल्की फुल्की मोमेंटम के साथ प्रॉफिट बुक वसूली के साथ आप यहाँ पर देख सकते हो कि आज काफ़ी अच्छी तेज़ी के साथ मार्केट बंद हुआ है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों कि खैर खैर जो दिक्कत थी वो बाद में सुधरते हुए देखने को मिली, उससे परेशानी काफ़ी ट्रेडर्स काफ़ी इन्वेस्टर को हुई है, लेकिन ऑलमोस्ट देखा जाए तो मार्केट को समझते हुए जो सब बाय साइड बैठे हुए थे वो सब बाय साइड ही निकले और अच्छे खासे प्रॉफिट में भी निकले होंगे। यही उम्मीद से मार्केट में काफ़ी अच्छी खासी मूवमेंट भी देखने को मिली। ठीक है, तो चलिए अब अपन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, Profit Guru चैनल पर अगर आप नए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को लाइक करिए दोस्तों। ठीक है, तो मार्केट अपडेट तो वैसे आप लोगों को मिल ही चुका है। चौदह हज़ार नौ सौ बयासी पे मार्केट बंद हुआ है, करीबन पौने दो परसेंट की तेजी। छत्तीस स्टॉक ऐसे थे जो पूरी तरीके से पॉजिटिव थे और चौदह स्टॉक पूरे नेगेटिव देखने को मिले। टॉप गेनर की लिस्ट देखेंगे तो बैंकिंग सेक्टर में आग लग चुकी थी। वो आग क्यों लगी है मैंने आप इसका वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, आप जाके देख सकते हो। ठीक है, टॉप लूजर आप देख के चल सकते हो। ठीक है, अब इन्हीं में से दो जो टारगेट और स्टॉप लॉस आप लोगों को दे रहा हूँ दो स्टॉक में, तो वो टारगेट या स्टॉप लॉस हमारे आप लोगों को नहीं भी समझ में आते हैं तो आप लोग आपके फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर से भी कंसल्ट कर सकते हो और या आपके हिसाब से भी मेंटेन करके चल सकते हो। ठीक है, तो चलिए जो आप लोगों का फर्स्ट स्टॉक है उसके ऊपर लेके चलता हूँ। तो दोस्तों फर्स्ट स्टॉक है कोल इंडिया। तीन से चार दिन से काफ़ी अच्छा मूवमेंट हो रहा है इस गवर्नमेंट कंपनी में। अगर मैं बात करता हूं इस स्टॉक में तो आज भी हमें करीबन साढ़े पाँच परसेंट का मूवमेंट देखने को मिला, करीबन एक सौ चौवालीस रुपये दस पैसे के प्राइस पे क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज देखेंगे एक सौ छत्तीस रुपये नब्बे पैसे। स्टॉक ने काफ़ी बड़ा गैप अप ओपनिंग लिया था एक सौ उनचालीस रुपये पंचानवे पैसे, हाई लगा एक सौ पैंतालीस का। अगर हाई और प्रीवियस क्लोज को कंपेयर करते हैं ना तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हमें देखने को मिल रहा है। और लो को अगर देखेंगे एक सौ उनचालीस रुपये पचास पैसे का, मतलब काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला है। ट्रेड वॉल्यूम आप देखेंगे बढ़ती डेली बेसिस पे इसमें काफ़ी जो वॉल्यूम है दोस्तों वो कंडीशन काफ़ी बढ़ रही है, करीबन तीन करोड़ सत्तासी लाख क्वांटिटी यहाँ पर हमें देखने को मिली। अब देखिए पाँच मार्च 2020 जब मार्केट गिर रहा था, जब ये स्टॉक अपना बावन बिक का हाई क्रिएट कर रहा था, ठीक है, लेकिन अगर आप देखेंगे बावन बिक का लो काफ़ी नीचे। अब ये तेज़ी के एक्सपेक्टेड से यही है कि ये बावन बिक का हाई हमें नया देखने को मिल सकता है काफ़ी जल्दी। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं डिलीवरी पैटर्न तो आप देख सकते हो बत्तीस दशमलव इकहत्तर परसेंट का क्वांटिटी में अगर देखेंगे बासठ लाख पचपन हज़ार क्वांटिटी देखने को मिल रही है। मतलब जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो इंटरेस्टिंग तरीके से कोल इंडिया में देखने को मिल रही है। अब अपन चार्ट पैटर्न पर चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलेगा ये देख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कोल इंडिया का चार्ट पैटर्न, जैसे कि यहाँ पर आप नाम भी देख सकते हो और वहीं से शुरुआत भी करते हैं, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे, देखिए कंटिन्यूसली बाइंग बाइंग देखने को मिल रहा है। पंद्रह मिनट का कैंडल चार्ट ओपन है तो मैं ये सभी कैंडल पंद्रह मिनट की है, फिर गिरावट होती है पूरी रेड कैंडल के साथ, मतलब यहाँ पर एक बी शेप में क्या देखने को मिल रहा है चार्ट पैटर्न। देन उसके बाद वो प्रॉफिट बुकिंग का असर काफ़ी नीचे तक आता है, यहाँ पर सेलर भी काफ़ी ज़्यादा बैठ जाते हैं, ठीक है, इंट्राडे में भी, और स्टॉक को यहाँ तक ले आता है। फिर स्टॉक में एक कंसोलिडेट हो जाता है, मतलब स्टॉक इतनी एरिया में कंसोलिडेट करता है, ठीक है। कंसोलिडेट करने के बाद स्टॉक में आज की डेट में काफ़ी बड़ा गैप अप ओपनिंग होता है, स्टॉक ऊपर ही ऊपर जाता है, मोमेंटम भी आज के डेट में काफ़ी अच्छा है, लेकिन मार्केट के खराबी के चक्कर में मार्केट बंद हो जाता है। लेकिन अगर आप बाद में देखेंगे तो बाद में आपको देखने को मिल रहा है, बाद में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग मोमेंट हुआ स्टॉक में। अगर यहाँ कैंडल्स देखेंगे तो वो कैंडल्स में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग हमें वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। जैसे कि अगर आप देख रहे हैं तो चार्ट पैटर्न गिरते हुए देखने को मिल रहा है, यहाँ भी गिरते हुए देखने को मिल रहा है, इधर भी प्रॉफिट बुकिंग के बाद गिरा था। तो यहाँ पर देखिए मोमेंटम तो अच्छा है, एक लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है दोस्तों 150 का। इसका 150 का अगर ले, लेवल आ, मतलब होल्ड होता है, ब्रेक करता है, होल्ड करता है, मतलब करीबन एक से दो दिन, ठीक है, तो डेफिनेटली हमें नया बावन वीक का ही देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर इसने 150 का लेवल ब्रेक किया, उसको होल्ड नहीं किया, उसके नीचे क्लोजिंग दी, तो एक प्रॉफिट बुकिंग अपने को एक सिंगल कैंडल एक या दो तीन कैंडल में देखने को मिल सकती है। खैर वो तो बात की बात है, अपना टारगेट तो एक सौ रुपये के अंदर ही है इंट्राडे का, तो वो अपन देख लेते हैं। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करेगा, ठीक है। तो देखिए अब स्टॉक में एक सौ पैंतालीस रुपये का हाई है, तो अपन एक काम करते हैं, एक सौ पैंतालीस रुपये पचास पैसे से स्टॉक को बाय करेंगे, ठीक है। आज की डेट में काफ़ी बड़ा गैप अप ओपनिंग ले लिया, कल नहीं लेगा ये, ठीक है। और यहीं से अपन अगर टारगेट लेते हैं, यहाँ से अगर हम टारगेट लेते हैं तो ईजिली तरीके से हम स्टॉक में तीन से चार पॉइंट, मतलब अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो आप वन फोर्टी नाइन, अगर मैं एक सौ उनचास रुपये का, मतलब यहाँ से इजीली तरीके से अगर मैं टारगेट की बात करता हूँ साढ़े तीन रुपये का है, वो हमारे लिए काफ़ी कंफर्टेबल है, ठीक है। बाकी तो हम टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर ही देते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हो, वहाँ पर जाके ज्वाइन हो जाइए। डेली बेसिस पे इंटरडे के टिप्स, मार्केट अपडेट प्रोवाइड किया जाता है। अब एसएल की मैं बात करता हूँ तो वन आप आराम से 143, मतलब यहाँ से ढाई पॉइंट का एसएल है, साढ़े तीन पॉइंट का टारगेट है। देखिए थोड़ा सा मोमेंटम, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकती है, तो स्टॉक फटाक से नीचे भी आ सकता है, जिसके लिए थोड़ा सा हम बड़ा अपना एसएल भी लेके चल रहे हैं। तो स्टॉक को बाय करके चलना है, एक सौ पैंतालीस रुपये पचास पैसे से एक सौ उनचास रुपये का टारगेट रखना है और एक सौ तिरतालीस रुपये का दोस्तों आप लोगों को एसएल रखना है, ठीक है। अब अपन चलते हैं सेकेंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो बैंकिंग सेक्टर का टॉप गेनर आज की डेट का एचडीएफसी बैंक। आज की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो यहाँ पर आप देख सकते हो साढ़े पाँच परसेंट का मूवमेंट देखने को मिला। पॉइंट में देखेंगे तो करीबन बयासी पॉइंट का छः सौ बारह रुपये के आसपास स्टॉक ने क्लोजिंग प्राइस दिया है। पंद्रह सौ रुपये का previous close, gap down opening लिया था पंद्रह सौ छब्बीस रुपये का, हाई लगा है सोलह सौ तेरह रुपये का। ऑलमोस्ट अगर देखें तो नब्बे से पंचानवे पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिल रहा है और अगर आप देखेंगे लो तो पंद्रह सौ सोलह रुपये का देखने को मिल रहा है। लो और हाई को कंपेरिजन कर ले आप लोगों को पता चल जाएगा। बाकी चीज़ें अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ डिलीवरी पैटर्न, तो आप सॉरी यहाँ पर आज की डेट में कितना वॉल्यूम था, करीबन इकहत्तर लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम देखने को मिला। बावन बिक का ही अभी हाल फिलहाल का ही सोलह फरवरी का सोलह सौ इकतालीस रुपये का काफ़ी ज़्यादा गिरावट के साथ स्टॉक में गिरावट भी आ गई थी, लेकिन आज की डेट में रिकवरी हो गई, कोई चिंता नहीं। बावन बिक का लो आप चेक तो कर सकते हो। यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को आज का डिलीवरी पैटर्न दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो करीबन छियासठ दशमलव सोलह परसेंट का डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटी में देखेंगे तो करीबन चौदह लाख तेरह हज़ार, मतलब जो न्यूज़ है वो न्यूज़ का काफ़ी अच्छा इफेक्ट डिलीवरी पैटर्न पे देखने को मिला, जो तेज़ी है उसका भी हमें काफ़ी अच्छा इफेक्ट देखने को मिला है। मतलब काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर मोमेंटम देखने को मिला है। अब इसका भी अपन चार्ट देख लेते हैं कल के लिए क्या मोमेंटम मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो H D F C bank का आज का हमें चार्ट देखने को मिलेगा। खैर आज का चार्ट तो यहाँ से यहाँ तक है, लेकिन अगर मैं पुराने चार्ट की बात करता हूँ तो देखिए काफ़ी अच्छा मूवमेंट यहाँ पर किया था, आप देख सकते हो ग्रीन कैंडल्स काफ़ी थी, फिर थोड़ा सा कंसोलिडेट किया, प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर उसके बाद यहाँ पर भी अपसाइड का मूवमेंट, फिर प्रॉफिट बुकिंग, फिर काफ़ी अच्छा अपसाइड का मूवमेंट। मतलब दोस्तों यहाँ पर देखिए एक प्रकार से एम चार्ट का पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है स्टॉक। और यहाँ पर देखेंगे ना आज के कुछ लास्ट के समय पर, मतलब जो डेढ़ घंटे के लिए मार्केट ओपन था, सवा घंटे के लिए, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिला इसका मोमेंटम। वॉल्यूम ग्रोथ देखेंगे तो ये सिंगल कैंडल में देखिए कितना शानदार हमें वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर भी अगर देखेंगे तो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। बाकी के बाद में वॉल्यूम कम हो गया था, लेकिन फिर से हमें वॉल्यूम भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ पर देखेंगे ना तो देखिए पूरी हमें क्या देखने को मिल रही है, ग्रीन कैंडल, एक रेड कैंडल है खाली, और उसके बाद हमें काफ़ी बड़ी ग्रीन कैंडल्स, मतलब सिंगल बिक्स में जो इन, मतलब Nifty बैंक ने मोमेंटम किया वो काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिला है। जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है दोस्तों वो है 1630 से 1640 का, इसका जो बावन बिक का आई है उसके आसपास का। अगर उसको ब्रेक करा तो डेफिनेटली स्टॉक डबल से 2100 के पार होगा और काफ़ी जल्दी, मतलब आने वाले छः महीने के अंदर अंदर, क्योंकि Nifty बैंक के अंदर काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ चुकी है। उस न्यूज़ का इफेक्ट हमें कल भी देखने को मिलेगा और आगे फ्यूचर में भी देखने को मिलेगा। तो उसी की बेस पे हम स्टॉक में टारगेट एंड स्टॉप लॉस जान लेते हैं। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से आप टारगेट एंड स्टॉप लॉस को नोट डाउन करेगा। हम एक काम करते हैं, स्टॉक को हाई के करीबी बाय करने की कोशिश करेंगे, लगभग छः सोलह सौ बारह रुपये पे यहाँ पर स्टॉक को बाय करेंगे, जो हमें इजीली तरीके से टारगेट दे के जाएगा दोस्तों सोलह सौ बीस। अब स्टॉक में कितना भी मोमेंटम होता है अपन अपना आठ पॉइंट का टारगेट लेके निकल जाएंगे, ठीक है। और बाकी तो हम नीचे जो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है ना, वहाँ पर समझाते रहते हैं कि मोमेंटम क्या होगा, INTRADAY में किस प्रकार के टिप्स, तो ये आप लोगों को वहाँ पर जाके ज्वाइन होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि डेली बेसिस पे INTRADAY के tips, Nifty bank Nifty stock option के levels and market update provide करते रहते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का साथ साथ दोस्तों ऐप स्टॉक और Angel broking का भी लिंक मिलेगा, वहां पर जाके फ्री में demat account open करिए, हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए, ठीक है। और अब आप लोगों को मैं एसएल बता देता हूँ, तो एसएल दोस्तों आप रखिएगा सोलह सौ आठ रुपये का, मतलब यहाँ से चार पॉइंट का आपका एसएल रहेगा और लगभग आठ पॉइंट का अपना टारगेट रहेगा, जो अपने ईजिली तरीके से काफ़ी अच्छा मोमेंटम करके देने वाला है। दोनों स्टॉक में आज की डेट में मोमेंटम काफ़ी शानदार हुआ है, जो आप लोगों को कल की डेट में भी इसी प्रकार का परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। ठीक है, तो ये था अपडेशन आज का इंट्राडे टिप्स का। अब मैं इस अपडेट के साथ इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। तो वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे हम इंट्राडे के टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।